दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं FM WhatsApp की एक ऐसी सेटिंग्स के बारे में, एक ऐसी ट्रिक्स के बारे में जो शायद आपको नहीं मालूम होगी। तो वीडियो के साथ में बने रहेगा, वीडियो को कहीं पर आपको स्किप नहीं करना है, वीडियो को आपको पूरा देखना है। तो सबसे पहले मैं अपने यहाँ पर FM WhatsApp को ओपन कर लेता हूँ। जैसा कि फ्रेंड्स आप यहाँ पर देख सकते हैं, जो हमारे यहाँ पर FM WhatsApp है, मैं इसको ओपन कर लिया हूँ। ओपन करने के बाद अब आपको हम जो ट्रिक्स बताने वाले हैं या फिर बोल सकते हैं जो फीचर बताने वाले हैं या फिर जो सेटिंग बताने वाले हैं, वो कुछ इस प्रकार की सेटिंग है, मैं आज आपको जो बताने वाला हूँ। तो जैसा कि फ्रेंड्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जो हमारा यहाँ पर FM WhatsApp का होम पेज है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर ऊपर के साइड में आपको यहाँ पर स्टेटस शो कर रहा होगा। इस स्टेटस में आप यहाँ पर ये भी देख सकते हैं कि इस स्टेटस में यहाँ पर ये भी दिखा हुआ है कि किन लोगों ने कितना स्टेटस लगाया हुआ है। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको यहाँ पर दो लिखा हुआ दिख जाएगा। सेकंड नंबर पे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर सेवन दिखा हुआ दिख जाएगा और थर्ड नंबर पे आपको यहाँ पर फाइव लिखा हुआ दिख जाएगा। इस प्रकार से आपको यहाँ पर यह भी पता चल जाएगा कि किन लोगों ने कितना स्टेटस अपलोड किया है। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप इस प्रकार से आप अपने व्हाट्सएप पर होम स्क्रीन पर आप स्टेटस लगा सकते हैं, यानी जिन लोगों का स्टेटस होगा वो आपके होम स्क्रीन पर शो करेगा और यहाँ पर यह भी शो करेगा कि उन लोगों ने कितना कौन सा स्टेटस लगाया हुआ है। तो आज की वीडियो में आपको यही बताने वाले हैं, तो बने रहेगा वीडियो के साथ में। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं ऐसी वीडियो लाता रहता हूँ। तो इसके लिए फ्रेंड्स आपको करना क्या होगा, आपको यहाँ पर राइट साइड में थ्री डॉट लाइन पर क्लिक करना होगा और जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा एफ एम मोड्स। आपको यहाँ पर एफ एम मोड्स पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर कुछ इस प्रकार से बहुत सारी आपको सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाएगी। इतना देखने के बाद आपको यहाँ पर नीचे जाना है और नीचे आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है होम स्क्रीन। आपको होम स्क्रीन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप होम स्क्रीन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर कुछ और सेटिंग्स देखने के लिए मिल जाएंगी। अब इनमें से आपको यहाँ पर टॉप पर एक सेटिंग देखने के लिए मिल जाती है जो है हीटर के नाम से। आपको इस पर क्लिक करना है। चलिए मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ और जैसे मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है थर्ड नंबर की सेटिंग। थर्ड नंबर की सेटिंग में आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाता है इनेबल इंस्टाग्राम लाइक स्टोरीज। आप में ये ऑफ होगा कुछ इस प्रकार से। आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले इसको इनेबल कर देना होगा, यानी इसको ऑन कर देना होगा। जैसे आप ऑन करेंगे फ्रेंड्स तो आपका जो स्टोरी होगा यानी आपके होम स्क्रीन पर शो करने लगेगा। उसके बाद में अब हम बात करने वाले हैं कि आप में जो वहाँ पर सेवन टू फाइव दिख रहा था कि किन लोगों ने कितना स्टेटस लगाया हुआ है, इसके लिए आपको यहाँ पर स्टोरेज स्टाइल पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर सेकंड नंबर पर जो ऑप्शन आपको यहाँ पर दिख रहा है आरसी करके नोटिफाई, आपको इस पर क्लिक कर देना है, वो शो करने लगेगा। और भी आप कुछ चेंज करना चाह रहे हैं, जैसे मान लीजिए कि आरसी फेसबुक करना चाह रहे हैं, आरसी फेसबुक आप यहाँ पर करते हैं और यहाँ से बैक होते हैं तो आपको मैं दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से यहाँ पर बदलाव हो जाएगा। आप यहाँ पर देख, अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जैसे फेसबुक पर आप स्टोरेज लगाते हैं, यानी फेसबुक पर जैसे अपलोड करते हैं स्टोरेज, उस प्रकार से यहाँ पर ये शो करेगा। अगर आप इसमें कुछ और भी बदलाव करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर होम स्क्रीन पर जाना है। होम स्क्रीन पर जाने के बाद हीडर पर जाना है और हीडर पर जाने के बाद एक बार फिर से स्टोरेज स्टाइल पर क्लिक करना है। यहाँ से आपको देखने के लिए मिल जाएगा और बहुत सारे टर्म्स आपको यहाँ पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद एक बार मैं फिर से बैक होता हूँ और दिखा देता हूँ। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर स्टोरेज और स्टोरेज के नीचे यहाँ पर ये छोटा छोटा सा इनका नाम भी लिख जाएगा कि किन लोगों ने क्या लगा के रखा हुआ है। इस प्रकार से आप इसको एक्टिवेट कर सकते हैं। हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिएगा। मिलते किसी और वीडियो में। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।